वीर गूजरी जिनका बहुत ही शुरणी में तिहास रहा है यह चंपा कली पहनी हुई है इन्होंने आज की रेट में शायद कहीं मिलेगी भी नहीं वीर गूजरी जजजर की बेटी हुई को टलम मारी पर में ब्याई हुँ एक इसम से हम इनको पुराने जमाने की ओर्थो भी बोल सकते हैं दोख लो अटे की रोटी पोती हुँ चुले पह अर गरीब नो खौकाती हुँ जाएं दोस्तों मैं निल बैसला सुरज गूर्जर मेले में अब हमाँ पहुचें लोग स्टेज नंबर टू जो महिलाओं का है यहां पर एक बुजुर्ग दादी एक बुजुर्ग महिला वीर गूजरी जिनका बहुत ही सुरणी में इतिहास रहा है आई अब हम इनी से जानते हैं यह कहां से इनका नाम क्या है और इन्होंने क्या किया है अपने जिए उम्र लगबग 90 साल प्लस बताई जा रही है तो इनसे जानते हैं माताजी आपका नाम क्या है तूल बती भूल बती कहां से आप कोटला मुबारिकपूर दिल्ली से हैं यह तो आप बताएंगे यह क्या पहना हुए आपने क्या बोलते हैं इसको चंपकली यह चंपकली पेहनी हुई है इन्होंने आज की डेट में शायद कहीं मिलेगी भी न यह सौने के बटन पहने हुए इनोंने चंपा कली पहने हुई है और आप आपने पहले जीवन के बारे बताए जब आप जवान थे तो कैसे रहते थे क्या करते थे मैंने सुना चस्मा पहने के घुमते थे आप अपने अपना जान दे थी अपनी कडाई बुनाई और मरी जो के टाइम पर बहुत कडाई बुनाई करती है अब लोगों के हाथ पैरों की मतलब मालिश वाली जो हटी तूर जाती है वो भी करती है आज के ताइम है किसम से हम इनको पुराने जमाने की और थो भी बोल सकते हैं कि जिनके हटियों में कोई प्राबलम हो जो रही होगी उनको ठीक करना अले वह अभी नमपेस साल के माने बोली अभी भी किसी को तो मैं कर दूंगी ठीक मतलब और तो डॉक्टर फेल है इनके आगे यह पुराना कोई नूर ही रहा है हमारे गुजर समाज का अबी भी डेली डेली चौदे कि रोटी खिलागे गरीबों को खिलाती हैं जजबाद एको 90 साल की उमर में एक गुजरी लेडी का यह कोई और नहीं कर सकती एक गुजरी औरत का इसी लिए गुजरों को वीर कहा जाता है मैं पीर गुजरी हूँ जजजर की बेटी हूँ कोटलम हमार इपर में ब्याई हूँ जजजर की लोग और अंतर हरियाने की है इसी के साथ हम आगे चलते हैं राम राम आताजी राम राम भाही आहुज जजरे करो हमारा इन दड़के कहा जाए है? हमारे इन बड़के कहा जा रहे है ये भी पढहरी पयगुज नहीं कोई भी और तक हाट इसे सबित हो नहीं आगे बात है यह जो भर रही है आप बात है जो डेट सो जा दो सो जा पर्शान नहीं करते हैं अच्छाना मिले हैं उनके जादा मिले हैं अच्छाना चोदा चोरी चाहिए हैं नहीं